हेलो बच्चों, Apna School Online चैनल में आपका स्वागत है। आज हम class8th का चैप्टर Parallel_lines में वर्कशीट नंबर 3 करेंगे। इस शीट्स में, इस, इस वर्कशीट में हमें लाइन सेगमेंट्स को डिवीज़न करना है equal parts में या फिर गिवन रेशियो में। तो आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, draw a line segment A B equal to 5 centimetre and divide it internally into 6 equal parts. सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे ए बी 5 सेंटीमीटर। अब इसका नाम दे देंगे ए बी। अब हम क्या करेंगे, इसको सेकंड स्टेप क्या डिवाइड करने के लिए इसको एक्यूट, कोई भी एक्यूट एंगल बनाएंगे, एक तो ए से ऊपर की तरफ, एक बी से डाउनवर्ड्स। तो सबसे पहले हम ए पे बनाते हैं एक एक्यूट एंगल। तो बेस्ट रिजल्ट्स के लिए हम बना लेते हैं एंगल 45 का। अब इसको बी पॉइंट से लाइन मारेंगे एक, इधर भी एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखिए ये एंगल हमारा और ये एंगल सेम है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, हम कंपास को ओपन कर कर, कंपास को इक्वली ओपन, ओपन कर कर जितना ओपन किया उतने से ही हम ए पॉइंट पे कंपास को रखकर कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है इसको, 6 पार्ट्स में। तो 6 टाइम्स आर्क लगाएंगे, 2 3 4 5 और ये होगी 6। सिमिलरली साइड लगाएंगे, देखिए यहाँ से 1 2 3 4 5 और 6। अब हम क्या करेंगे, पॉइंट्स लगाने के बाद इनका नाम लिखना, लिख सकते हो आप, 0 1 2 3 4 5 6। और इस साइड से भी 0 1 2 3 4 5 और 6। अब देखिए 0 को 0 से मिला देंगे, 1 को 1 से, 2 को 2 के साथ ज्वाइन कर देंगे, 3 को 3 के साथ ज्वाइन कर देंगे, 4 को 4 के साथ ज्वाइन कर देंगे, 5 को 5 के साथ, 6 को सिक्स के साथ। अब देखिए जब इन पॉइंट्स को हमने ज्वाइन किया तो देखिए यहाँ पे एक पार्ट, दो पार्ट, तीन, चार, पाँच, छः पार्ट्स, ये लाइन जो है ए बी हमारी इक्वली सिक्स पार्ट्स में डिवाइड होगी। अब इसका नाम दे देते हैं C one, C two, C three, C four, C five और ये है सी सिक्स। अब देखिए गिवन लाइन में ए सी वन ये distance is equal to C one C two is equal to C two C three is equal to C three C four and equal to C four C five, C four C five के और C five is equal to C six. तो मीन्स ये सभी पार्ट्स इक्वल हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, draw a line segment of length 6.4 centimetre and divide it into four equal parts, और हमें हर पार्ट की लेंथ को मेजर करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक ड्रॉ करेंगे लाइन को that is equal to 6.4 centimetre. इसका नाम देंगे लाइन का, लाइन का नाम है मान लीजिए ए बी। अब अगेन हम 45 का एंगल बने बनाएंगे इसके ऊपर ए पॉइंट से और फिर सिमिलरली बी पॉइंट से। अब ए पॉइंट से 45 का एंगल और इसी तरह बी पॉइंट से 45 का एंगल। अब हम ज्वाइन कर देंगे बी को, यहाँ पे एंगल फॉर्म कर दिया 45 का। सिमिलरली इसको इसके ज्वाइन करने से ये 45 का एंगल इस साइड हो गया। वो हमें कितना दिए हैं, फोर equal parts. तो फोर equal parts के लिए हम कोई कंपास को ओपन करेंगे आईडीए से और इसी कंपास को इतना ही रखते हुए चार बार आर्क लगाएंगे। सिमिलरली उतनी ही आर्क से उतनी ही कंपास खोले हुए इस साइड में भी आर्क लगाएंगे चार टाइम, फोर टाइम। आप देखिए इसको आप नंबर दे सकते हैं वन टू थ्री फोर, यह जीरो है तो जीरो शुरू के जीरो वन टू थ्री और फोर। अब वही स्टेप है, हम पहले इसको जो ये पॉइंट है जीरो को जीरो से ज्वाइन करेंगे, इस वाले को पैरेलल ही इसी से ज्वाइन कर देंगे, सेकंड को सेकंड से ज्वाइन कर देंगे, थर्ड पॉइंट को थर्ड पॉइंट से ज्वाइन कर देंगे, फोर्थ पॉइंट को फोर्थ पॉइंट से ज्वाइन कर देंगे। अब देखिए क्या हमें ऑब्टेन हो रहा है, C one, C two, C three और सी फोर। इन पॉइंट्स पे अब ये देखिए ए सी, अब देखिए ए सी, अब ये लाइन जो थी ना वो चार equal parts में डिवाइड हो गई है। चार equal parts कौन कौन से हैं इसके, A C one, C one C two, C two C three और सी थ्री से सी फोर कह लीजिए या सी थ्री से बी कह दीजिए। तो ये सभी equal parts हैं। अब हमें क्या करना है, हमें लेंथ फाइंड करनी है इसकी कि equal parts कितने कितने के हैं। अब देखिए ये ईच पार्ट 1.5 सेंटीमीटर का इसमें बन रहा है। ये 1.6 है, सॉरी 1.6 का ईच पार्ट यहाँ से मेजरमेंट में आ रहा है सारा सारा। तो देखिए जी इक्वली डिवाइड हो गई फोर पार्ट्स में और each part is equal to 1.6 centimetre. Third question है हमारे पास, draw a line segment of 5.5 centimetre और इसको हमने अब रेशो में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 5.5 की एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमारी लाइन बन गई, इसका नाम ले लीजिए पी क्यू मान लीजिए। अब इसको क्या करना है, हमने टू रेशो थ्री में कन्वर्ट करना है। देखिए टू रेशो थ्री मीन दो पार्ट्स एक तरफ और तीन पार्ट्स एक तरफ, तो टू और थ्री का जोड़ कितना हुआ, टोटल कितना हुआ फाइव। तो इसमें हम फाइव पार्ट्स में इसको डिवाइड करके फिर इसका रेशो बनाएंगे। तो वही स्टेप पे पहले लाइन ड्रॉ करी, फिर उसके बाद अक्यूट एंगल बनाया। अक्यूट एंगल में हम इसको फोर्टी फाइव लेते हैं क्योंकि इससे थोड़ा सा ईजी हो जाता है ये। इस साइड भी हम फोर्टी फाइव का एंगल बनाएंगे। अब लाइन से स्केल से पी को इस पॉइंट से ज्वाइन कर देंगे, क्यू पॉइंट को भी इस पॉइंट से पास कर देंगे। अब ये फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव दोनों सेम है एंगल। अब हम क्या करेंगे, देखिए थ्री और टू का रेशियो जो है वो इक्वल टू फाइव होता है, तो हम फाइव equal parts में इसको डिवाइड करेंगे। कंपास को ओपन करके आइडिया से two part, three part, four part और फाइव पार्ट, उतनी ही कंपास से इस साइड करेंगे, एक part, second part, third part, fourth part और फिफ्थ पार्ट। अब हम इजीनेस के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे नंबरिंग लगा देते हैं, जीरो, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। सिमिलरली यहाँ से ही, क्योंकि इसी सीक्वेंस में यहाँ से लगाते हैं, ईजी रहता है थोड़ा सा। Zero, one, two, three, four and five. अब देखिए यहाँ पे रेशो क्या था, टू रेशो थ्री, दोनों का सम है टू और थ्री का इक्वल टू फाइव, तो फाइव पार्ट्स हो गए। लेकिन टू रेशो थ्री का मतलब क्या है, हमने अब इसको लाइट लाइन लगाएंगे, पहले जीरो को जीरो से ज्वाइन करेंगे, डॉट लाइन लगा सकते हैं आप, सॉरी थोड़ी सी साइड होगी। अब देखिए वन को वन से, अब देखिए टू पे टू को, अब टू वाला हम थोड़ा सा डार्क करेंगे। तो देखिए ये वन पार्ट है, ये सेकंड पार्ट है। आगे थ्री वाला डॉटर लेंगे, फोर से फोर ज्वाइन करेंगे डॉटर लेंगे, फिफ्थ से फिफ्थ वाला ज्वाइन करेंगे ये डॉटर लेंगे। अब देखिए इसमें क्या हुआ, हमने ये सभी पॉइंट्स को पहले की तरह बना के ज्वाइन किया, लेकिन ये वाला टू वाला पॉइंट हमने थोड़ा सा डार्क रखा, क्योंकि हमें क्या कहा गया, लाइन को टू रेशो थ्री में कन्वर्ट करना है। अब देखिए ये रेशो कितना हो गया, एक पार्ट हो गया, ये सेकंड पार्ट हो गया। देखिए यहाँ पे वन है, टू है, थ्री है, फोर है, ये पॉइंट फाइव है। अब देखिए ये दो पार्ट्स हो गए और ये तीन पार्ट्स हो गए। तो जो लाइन थी पी क्यू हमारी, ये टू रेशो थ्री में डिवाइड हो गया, मतलब कि two parts ratio three parts में डिवाइड हो चुकी है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, draw line segment of length six point three centimetre and divide it internally into ratio three ratio four. सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे सिक्स पॉइंट थ्री सेंटीमीटर की, इसका नाम दे दे सकते हैं आप ए बी। अब क्या करेंगे, हम इसके ऊपर एंगल बनाएंगे फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव के, एक एंगल बनाएंगे ए के ऊपर, ए पॉइंट से, यहाँ से देखिए अंदर वाली रीडिंग फोर्टी फाइव। सिमिलरली इस साइड हम एंगल बनाएंगे फोर्टी फाइव का। अब इसको इसमें से इसको लाइन को ज्वाइन कर देंगे, एक लाइन यहाँ से ऐसे इससे में से पास कर देंगे, जो फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव के दो एंगल बन गए। अब देखिए हमें क्या दिया है, थ्री रेशो फोर, तो थ्री पार्ट्स और फोर पार्ट्स, और थ्री और फोर का जो सम होता है दो वो होता है सेवन, तो हम इसको सेवन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो सेवन पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए हमने कंपास को अपने आइडिया से ओपन कर लिया, क्योंकि सेवन पार्ट्स बनाने हैं। तो one part, second part, third part, fourth part, fifth part, sixth part, seventh part. इसी कंपास से हम दूसरी साइड भी मार्किंग करेंगे सेवन पार्ट्स की। First part, second part, third part, fourth part, fifth part, sixth part और सेवन्थ पार्ट। अब देखिए हम मार्किंग कर लेंगे जीरो से zero, one, two, three, four, five, six, seven. इधर से भी zero, one, two, three, four, five, six and seven. अब हम क्या करेंगे, जीरो को जीरो से ज्वाइन करेंगे, लेकिन डॉटेड करेंगे, क्योंकि हमने मेन लाइन को डिवाइड करना है थ्री रेशो फोर में, तो डॉटेड लाइन पास कर दी। वन को वन से ज्वाइन कर देंगे, टू को टू पॉइंट से ज्वाइन कर देंगे, थ्री को इस थ्री से ज्वाइन कर देंगे, फोर को इस फोर से ज्वाइन कर देंगे, फिफ्थ को ये ऊपर वाले फिफ्थ से कर देंगे, निचले वाले सिक्स्थ को सिक्स से कर देंगे ज्वाइन, सेवन को सेवन से कर देंगे। अब देखिए हमारी जो लाइन है वो सेवन पार्ट्स में डिवाइड हो गई है। हमें क्या लिखा है, three point ratio four parts. तो थ्री पार्ट्स पार्ट्स काउंट करेंगे हम। ये जीरो था हमारा, तो one two three four five six और ये सेवन था। तो देखिए थ्री पार्ट्स करेंगे, वन टू थ्री, तो ये इस लाइन को हम डार्क कर देंगे। अब देखिए लाइन एक दो तीन पार्ट्स इधर हो गए और एक दो तीन चार चार पार्ट्स इधर हो गया। अब ये लाइन जो है ए बी, ये हमारी थ्री रेशो फोर में डिवाइड हो चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, draw a line segment A B equal to seven centimetre. सबसे पहले सेवन सेंटीमीटर की एक लाइन सेगमेंट को हम ड्रॉ करेंगे। इसको डिवाइड करना है, इसके लिए सबसे पहले लाइन ड्रॉ करेंगे, उसके बाद उसको हम 45 इंच एक्यूट एंगल बनाएंगे दोनों तरफ उसके। लाइन है हमारी ए और बी, तो 45 का एंगल बनाएंगे हम अपर साइड और 45 का एंगल ही हम बी पॉइंट से बनाएंगे। अब ए से हम बी इस पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे, सिमिलरली बी से इस पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे। अब देखिए ये लाइन बी के साथ भी 45 का एंगल बना रही है और ए भी इसके साथ 45 को बना रही है, दोनों सेम है। अब देखिए हमें क्या कहा गया है, एक पॉइंट लगाना है हमने इस ए बी लाइन के ऊपर सच that कि ए पी और का रेशो और पी बी का रेशो जो वन रेशो थ्री। अब देखिए वन और थ्री का सम होता है फोर, तो पहले हम लाइन को फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो one part, second part, third part और fourth part. Similarly side first part, second part, third part and fourth part. अब इसके नाम लिख लेते हैं, zero one two three and four. इस साइड भी zero one two three and four. इसको हैश लगा सकते हैं आप। अब क्या करेंगे हम इसको जीरो को जीरो से डॉटेड लाइन में ज्वाइन करेंगे, क्योंकि हमें पार्ट्स में ज्वाइन करना है। पूरी की पूरी लाइन हमने पूरे पार्ट्स में दिखाना है, हमने वन रेशो थ्री दिखाना है। अब हम इसको थोड़ा सा ज्वाइन कर देंगे हल्का हल्का सा डॉटेड लाइन में। टू को टू से ज्वाइन करके एक लाइन ड्रॉ करेंगे, थ्री को थ्री से ज्वाइन करके एक लाइन ड्रॉ करेंगे, अब फोर को फोर से ज्वाइन करेंगे। अब देखिए हमें क्या कहा गया था, वन रेशो थ्री में इसको डिवाइड करना है। तो देखिए फर्स्ट पार्ट यहाँ आता है, इसके नंबर ले लेते हैं, इसके भी जीरो तो है ही था, वन टू थ्री एंड ये फोर था ही। तो देखिए वन रेशो थ्री में करना है, तो ये वन पार्ट के बाद हम ये कितने पार्ट है, एक दो तीन, तो इस लाइन को हम डार्क कर देते हैं। अब देखिए लाइन, अब इसमें नाम लिख सकते हैं आप, सी लिख दीजिए, लिख दीजिए, अब देखिए C zero C one is equal to one और सी वन से C four is equal to three, तो ये इतना वन पार्ट है और इतना ये थ्री पार्ट्स हैं, तो ये हमारा सॉल्व हो गया है सम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, draw a line segment of given length, divide it into four equal parts. अब देखिए हमें बता दिया अभी किसी भी लेंथ का हम ले सकते हैं। इसमें हमने मान लीजिए नाइन सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर ली, इसका नाम है मान लीजिए ए और बी। अब इस पर क्या करेंगे हम, इस लाइन अपने अपनी मर्जी से एक लाइन ले ली, इसके ऊपर ए पॉइंट से ड्रॉ करेंगे 45 का एंगल, और सिमिलरली बी पॉइंट से ड्रॉ करेंगे हम 45 का एंगल। अब इनको एक लाइन पास करेंगे बी से इस पॉइंट में से, ताकि ये लाइन 45 पे होगी बी के साथ, और एक इस पॉइंट में से पास करेंगे ताकि ये पॉइंट भी, ये लाइन भी 45 पे होगी। अब हम क्या करेंगे, हमें कितने पार्ट्स में कहा है, फोर पार्ट्स में, तो हम कंपास ओपन करेंगे आइडिया से और उसी कंपास से फोर पार्ट्स मार्क करेंगे इस लाइन के ऊपर जो वर्टिकली अपसाइड है। उसी से ही बी वाली लाइन, बी से जो लाइन जा रही है इसके ऊपर चार पार्ट्स को हम मार्क करेंगे। आप देखिए हम इसके नाम लिख देते हैं, ये जीरो था, ये वन है, टू है, थ्री है और फोर है। ये similarly zero, one, two and three and four. अब हम क्या करेंगे, देखिए जीरो को जीरो से ज्वाइन करेंगे, वन को वन से ज्वाइन कर देंगे, टू को टू से ज्वाइन कर देंगे, थ्री को थ्री से ज्वाइन करेंगे, फोर को फोर से ज्वाइन करेंगे। अब इनका नाम लिख देते हैं यहाँ पे वन टू थ्री। अब इसका नाम सी, सी लिख देते हैं। अब देखिए ये जो लाइन थी ये इक्वली फोर पार्ट्स में डिवाइड होगी। C zero C one is equal to C one C two and आगे next C two C three is equal to C four C three C four. देखिए सभी पार्ट्स इक्वली डिवाइड हो गए हैं फोर equal parts में। तो स्टेप्स में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, draw line segment A B five point five centimetre. इस पर एक पॉइंट पी प्लॉट करना है सच दैट ए पी इधर आगे डिवाइड हो जाएगा above P B is equal to two upon three. तो देखिए ये टू और थ्री का रेशो ही मांग रहा है। अब देखिए ए लाइन है, ये बी ए बी लाइन है, इस पर पी पॉइंट है, तो A P divide by P B, तो ये टू रेशो थ्री में हमने डिवाइड करना है लाइन को। तो यहाँ पे हम इसके कितने पार्ट्स बनाएंगे, फाइव पार्ट्स बनाएंगे, क्योंकि टू और थ्री होता है फाइव। तो सबसे पहले लाइन ड्रॉ करते हैं हम फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की।
इसका नाम दे दिया हमने ए बी। अब हम इसके ऊपर एक एंगल ड्रॉ करेंगे 45 का, एक बी पॉइंट से मार्क करेंगे एंगल 45 का। अब इनको ज्वाइन कर देंगे, यहाँ से इस पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे, लाइन ड्रॉ कर देंगे इसमें से। अब ये दो लाइनें बनी। अब देखिए हमारे पास टू और थ्री का सम कितना था, फाइव, तो हम इसको फाइव equal parts में पहले डिवाइड करेंगे। First part, second, third, fourth and fifth. Similarly side first, second, third, fourth and fifth. अब इस पर थोड़ा सा मार्किंग कर लेते हैं। ये जीरो है, वन टू थ्री फोर फाइव। इसका नाम आप ए, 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 बी, ए, अपना इसमें ए लिख सकते हैं, A, A one, A two, A three, A four, A five. इसका लिख लेते हैं B naught, B one, B two, B three, B four and B five. और ये हो गया ए नॉट और ये ए बी लाइन थी। अब देखिए equal parts में फाइव में डिवाइड करना है। हम क्या करेंगे अब, अब सबसे पहले हम जीरो को जीरो से, जीरो वाला जीरो, ए जीरो को बी जीरो से ज्वाइन करेंगे। अब बी वन को ए वन से डॉटेड लाइन, अब ए टू को बी टू से, पहले लाइन से ड्रॉ करनी है हमने। ए थ्री को बी थ्री से, बी फोर को ए फाइव, ए फोर से और बी फाइव बी फाइव से ज्वाइन हुई हुई है। अब देखिए हमने कितने equal parts में डिवाइड कर दी इसको लाइन को, वन टू थ्री फोर फाइव। अब रेशो क्या था, टू रेशो थ्री। अब दो पार्ट्स छोड़ के हम क्या पॉइंट लगाएंगे, यहाँ पे पॉइंट पी। अब देखिए ए पी टू है और पी बी हमारा थ्री है, तो ये लाइन हमारी टू रेशो थ्री में डिवाइड हो गई है और इस लाइन को हम थोड़ा सा डार्क कर देंगे। इसका नाम लिख दीजिए one, C one, C two, C three, C four, ये बी फोर है ही। अब देखिए ए नॉट से लेके A naught C one plus C one C two is equal to two parts और C two C three plus C three C four plus C four C five B five equal to three three parts. ये इक्वली टू रेशो थ्री में डिवाइड होगी लाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, draw a line segment A B six centimetre. हम पहले सिक्स सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके ऊपर हम अगेन वही स्टेप है, फोर्टी फाइव का एंगल ड्रॉ करेंगे। कोई भी एक्यूट एंगल करना होता है फोर्टी फाइव नाइन्टी के मिड में आता है तो थोड़ा सा इजी रहता है, लाइनें आपस में टकराती नहीं। तो ये फोर्टी फाइव का एंगल ऊपर बनाएंगे और फोर्टी फाइव का एंगल ही हम बी पॉइंट से ड्रॉ करेंगे।
अब इसको ज्वाइन कर देंगे। अब देखिए ये लाइन बी के साथ 45 पे है और ये लाइन ए के साथ 45 पे है। अब हमारे पास रेशो कितना है, टू रेशो फाइव। तो हम क्या करेंगे, two plus five is equal to seven parts में इसको डिवाइड करेंगे। तो थोड़ी सी कंपास अपने ठीक सी खोली, इसको one part, second, third, fourth, fifth, sixth और सेवन्थ। सिमिलरली यहाँ से first part, second part, third, fourth, fifth, sixth और सेवन्थ। अब इसके ऊपर नाम ले लेते हैं। बी है तो बी से शुरू कर लेते हैं, B naught, B one, B two, B three, B four, B five, B six. ये A naught, A one, A two, A three, A four, A five, A six और ए सेवन। अब देखिए हम ज्वाइन करते हैं वही सेम प्रोसीजर, ए नॉट को बी नॉट से। तो ये तो देखिए ज्वाइन ही हुआ हुआ है, डॉटेड लाइन लगा लेते हैं थोड़ी सी। बी वन को ए वन से डॉटेड लाइन पास कर दी, बी टू को ए टू से डॉटेड लाइन मार दी, बी थ्री को ए थ्री से, बी फोर को ए फोर से ज्वाइन करना है, बी फाइव को ए फाइव से ज्वाइन करना है, बी सिक्स को ए सिक्स से ज्वाइन करना है और बी सेवन को बी को ए सेवन से करना है। अब देखिए ये लाइन हमारी कितने पार्ट्स में होगी, one two three four five six seven, one two three four five six and seven. अब देखिए हमें किस किस में डिवाइड करना था इसको, टू रेशो फाइव में। तो ये कि देखिए टू यहाँ पे आया और ये आ गया बाकी वन टू थ्री करके फाइव। तो यहाँ पे ए और बी में क्या है, यहाँ क्यू की बात है ना, तो क्यू भी इसके बीच में आता है, तो यहाँ पॉइंट आ गया ये क्यू। इसको थोड़ा सा डार्क कर देंगे। अब देखिए फर्स्ट सेकंड दो पार्ट ये हो गए, तो ए क्यू कितना हुआ हमारा दो पार्ट्स, और क्यू बी हमारा हुआ one two three four five, five parts. अब हमारा रेशो क्या था, A Q upon Q B is equal to two upon five. तो ए क्यू की वैल्यू टू है और क्यू बी की वैल्यू फाइव है। तो हमने इस लाइन को ए बी को, जिसकी लेंथ थी सिक्स सेंटीमीटर, इसको टू रेशो फाइव में डिवाइड कर दिया है। Thanks for watching the channel.